नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूं उदय चौहान। कोरोना काल में जब एक एक सांस को बचाने के लिए हर कोई क्या कुछ जतन नहीं कर रहा है, तब भी गांव की सरकार में मलाईदार मुखिया का पद हासिल करने के लिए अपने को गांव का भाग्य विधाता बताने वाले एक दूसरे की जान के प्यासे कैसे हो जा रहे हैं, इसकी बानगी viral यह वीडियो है। रात के इस वीडियो में लोग भले ही नज़र नहीं आ रहे हैं, लेकिन गोलियां और गालियां साफ तौर पर सुनाई दे रही हैं। हर गाली का जवाब गोली से दिया जा रहा है। वीडियो में आप साफ तौर पर सुन सकते हैं कि एक दो बार नहीं, करीब दर्जन भर बार गोलियों की आवाज़ आपको सुनाई दे रही है। अब हम आपको पूरा माजरा क्या है यह बता देते हैं। थाना तंबौर इलाके की अकबरपुर ग्राम पंचायत का यह viral वीडियो है, जिसमें काफ़ी देर तक गोलियों की तड़तड़ाहट और गालियों की बौछार होती हुई आपको सुनाई दे जाएगी। दरअसल यहाँ पूर्व प्रधान जुनैद अहमद व रईस अहमद इस बार प्रधान के उम्मीदवार हैं। एक पक्ष के लोग वोट मांगने गए थे, तभी दूसरे पक्ष के लोग भी पहुंच गए। दोनों पक्षों के समर्थकों के बीच पहले कहासुनी शुरू हुई, फिर विवाद बढ़ गया। जब विरोध शुरू हुआ तो जुनैद पक्ष के लोगों ने चौकीदार ललित की पिटाई कर दी। इसके बाद दोनों पक्षों के बीच जमकर पथराव शुरू हो गया। गालियों का आदान प्रदान होने लगा और इसी बीच गाली का जवाब गोलियों से दिया जाने लगा। हालांकि हवाई फायरिंग करने से जान माल का नुकसान नहीं हुआ, लेकिन सूचना पाकर जब तंबौर थाने के एसओ अंबर सिंह मैफोर्स पहुंचे तो बताते हैं कि उनके सामने भी दबंगों ने पथराव शुरू कर दिया और फिर मौके से भाग निकले। इसके बाद जैसे ही सूचना जिले पर पहुंची, उसके बाद आसपास के थानों रेउसा, थानगांव, सकरन का फोर्स भी मौके पर पहुंच गया। सीओ बिस्वा सुशील कुमार सिंह ने गांव पहुंचकर जांच की और तंबौर एसओ अंबर सिंह की तहरीर के आधार पर रईस और उसके पक्ष के 16 नामजद, 40 अज्ञात तथा दूसरे पक्ष के जुनैद व उसके समर्थकों 7 नामजद और 25 अज्ञात के विरुद्ध हमला करने के प्रयास और बलबा मारपीट, सरकारी कार में बाधा डालने की धाराओं में केस दर्ज कर लिया। दोनों प्रधान प्रत्याशी जुनैद अहमद व रईस अहमद समेत 3 लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए।